नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल खत्री डेरी फारम पर आपका एक बार फिशे श्वागत है आज की वीडियो में एक देशी गोधन है देशकते नीचे से अटर क्वालिटे काफी अच्छे मुठिया थन है पहले ही ब्यात में है अभी और लगबग दो अफते के करीब 15 दिन के करीब ये ब्याई हो चुकी है और देख सकते हैं काफी सांथ सुबाव पहले ही ब्यात में जो इसकी लिवटी आप देख पारे हैं काफी अच्छी लिवटी बड़ा अडर शाइज देशी गाय में ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता ह और काफी अच्छी सांथ सुबाव की गोदन है विकरी के लिवटी उपलब्द है आप छोटे सींग है देख सकते हैं जो अडर क्वाल्टी है टाइट अडर क्वाल्टी है विल्कुल छोटा सटीक अडर है और साथ में इसके बचड़ा है लगबग 15 दिन के बियाई हो चु है या हरियान भी जादा है वो आप कोमेंट के जरी जरूर बताए किस परकार की नशल है और विकरी के लिए उपलब्द है दूश अमता इसमें 12 लेटर बताई जा रही है और अभी फिलाल इसमें 10 लेटर दू त्यार है और 12 लेटर तक बाईशाब ने इसकी जो मिल्क कैप वारा थोणों में तो नहीं है इस परकार से देख सकते बिना नेने कि आप किसी परकार से आप लेटी को अगर हाथ लगाते है या किसी परकार से पैरों पे सरीर पर हाथ लगाते है इस कोदन के तो किसी परकार का इसमें टकर मारने का या पैर उठाने का या पैर मारने कोई सबाव इस गाय में देखने को नहीं मिल रहा है बाकि आप अपने जो लेते हैं वो अच्छी तरह जाच पर रख के आप खरीदे और साथ में इसके बच्छडा है ये पहले ही बार की है और लग बख़ट चार से पांच साल तक इसकी शायद चार से पांच साल के बीच में इसके बाईशाब ने एज बताई है और फुल मिलकिंग वीडियो है कीमत इन उने इसकी 32,000 पे डिमांड की है बाकि आप इनसे संपर कर सकते हैं नंबर दिया गया है इनका वीडियो में और इनका फुल एडरस आपको description box में मिल जाएगा या आप इनसे संपर कर सकते सिदा और कोशंबे इनका गाउं है नागोर में ये इनका तहरा नागोर राजस्तान में कोशंबे इनका गाउं है बाकि पूरा एडरस आपको description box में मिल जाएगा और विकरी के लिए उपलब दाथो वीडियो को अंद तक जरूर देखे और वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बताए और अगर कोई बाईश परकार से अपनी वीडियो शेयर करना चाहता है चैनल पर यूटूब चैनल पर खत्री डेरी फारम पर तो आप निचे आप कमेंट बॉक्स में अपना नंबर दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में आपको मेरा नंबर मिल जाएगा आप मुझे वाट्सब के थूरा डारेक्ट कोल करके आप बात कर सकते हैं तो इस वीडियो को अंद तक जरूर देखे काफी अच्छी इसमें दूर शमता बताएजारी पहले ही बयात किया खाले बाल्टी दिखा दी गई है देख़ते हैं और समय समय पर काफी अच्छी देशी गोधन लेकर के आते रहते हैं सिर्फ देशी गोधन ही ये रखते हैं राठी शायवाल और हरियान वी नशल की दाकिसानेगर से वीडियो है और लेकर के आते रहते हैं काफी अच्छी गोधन समय समय पर ज़्यादा गाए नहीं रखते हैं एक लेकर के आते हैं अगर वो सेल होती तब ही दूसरी गाए ये लेकर के आते हैं ज्यादा व्यापार उसमें नहीं है तो एक दो एक दो गाय ही ले करके आते रहते हैं तो जो भी बाइले नका इच्छो को संपर कर सकता है इन से वीडियो मेंन का नमबर दिया गया है फुल एटरस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और बाकि आप इनसे भी संपर्ख कर सकते हैं इनसे जानकारी ले सकते हैं इस गाए के बारे में और ट्रांस्पोर्ट की शुदा इनके पास उपलबद आप इनसे बात कर सकते हैं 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 झाल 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 झाल